तो दोस्तो काफी टाइम से हमें एक चीज पूछी जाती थी कि डेटा को रिकवर करने वाला कोई अप्लिकेशन बता दीजिए तो जिया दोस्तो आज के इस वीडियो में हमने आपको डेटा रिकवरी के लिए एक अप्लिकेशन बताया है जिससे आप अपना डिलीटेट बने रहे तो दोस्तो डेटा रिकवरी करने के लिए आपको एक अप्लिकेशन अपके फोन में इंस्टॉल होना चाहिए तब आप डेटा रिकवर कर पाऊंगे विदाव टैनी अप्लिकेशन आप डेटा रिकवर नहीं कर पाऊंगे तो इसके लिए आपको अपने फोन में जो होना चाहिए जिससे आप image audio video जो भी आपको record करना है वो आप recover कर सकते हो तो आज की वीडियो में यही आपको बताया है जो भी आप rules सुनते हो 14 number का rule type करना है जब तक रूल टाइप नहीं करोंगे तब तो आपको form submit नहीं होगा तो आप लोग जो है rule type करके फिर form भरिए तो मैं हूँ आपका दोस्त जीतुराज चले शुरू करते हैं आज के इसने एपिसोड को चानल पर करने हो तो चानल को subscribe करने के साथ साथ notification bell icon को always hit कर लेना क्योंकि unique वीडियो की list पढ़ी है और हाँ इस वीडियो को like जरू करना शेर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो comment box में जरूर पूछ लेना तो दोस्तो किसी भी data को । और मस mission लागले के लिए आपके फोन में किसी भी data recovery वाला कोई चैनल प्रीज कैसिन जो тебя जोना चाहिए या आप पहले है से इसको इंश्टॉल करकर रखना चाहिए आपके फोन में तब आप जो अपना डिलीटे डेट ज भी आफ असननी से रिक पर कर पाओंगे, तो अब मेंने यहाँ पर dumpster application इंस्टॉल कर रखा है, आप भी अपने फोन में यह application इंस्टॉल कर सकते हो, या फिर जो भी आपको अच्छा application लगे recovery के लिए, तो वो application आपको आपके फोन में इंस्टॉल करके रखना है, अगर आपके फोन में recycle bin है तो वो भ यहां पर मैं Dumpster application को open कर लेता हूँ और यहां पर क्या options हमें मिलते हैं यह दिखा देता हूँ काफी छोटा सा वीडियो बनेगा ज्यादा बड़ा नहीं है उपन कर लेते हैं अप्लिकेशन को Dumpster is protecting your photos, videos and files from being deleted ठीक है इसने बता दिया कि यह application आपके files, videos, photos को protect करेगा ऐसा इसने बता दिया यहां पर जैसे हर application में होते हैं bottom में कुछ options वह इस application में भी है bottom left corner से हम लोग start करेंगे bottom left corner में recycle bin का tab है deep skin का tab है deep scan ठीक है यह deep skin बोल रहा है लेकिन अच्छल में यह deep scan है tab more ठीक है तो सबसे पहले हम लोग यह भी cycle bin पर set है इसलिए यहां पर फिला recycle bin आपका empty recycle bin है recycle bin is empty क्योंकि अभी हम लोगों कुछ भी delete नहीं किया है ठीक है मैं आपको आगे delete करके बता दूंगा यहां पर जो है deep scan है deep scan का major आपको इतना usage नहीं है आप इसका जो यूस है recycle bin का इससे ही काफी आसानी से जो है आपने data को recover कर सकते हो जब आप application को पहले से ही अगर scan करके हो तो ठीक है अब हम मोर में चलेंगे सबसे पहले अब यहां पर मोर में आने के बद सबसे पहले है recycle bin setting आप इसमें जो है क्या-क्या आपको recover करना है जैसे photos videos audio सबके लिए अलग-अलग options है अगर आपको photos नहीं रखने है तो आप आप यहां पर recycle bin में आपको photo नहीं दिखेंगे आप उसको off कर दोंगे तो वहां से direct tap delete करोंगे photo तो यहां save नहीं होंगे वो delete हो जाएंगे ठीक है तो आप अपने हिसाब से जो भी आपको options चाहिए photo, video, audio सब options अलग-अलग मिलते है आप अपने हिसाब आप से select कर सकते हो ठीक है ओपन करके दिखा देता आपको अब इसने कहाँ what do you want to dumpster to save ठीक है अब आप इस application ने क्या save करके रखना चाहिए अगर आपको इमेज गलती से डेलिर कर देते हो यहाँ पर आपको मिल जाएगा लेकिन आप यहां से यह option आफ करके रख सकते हो वीडियो से on है अगर आपको चाहिए तो आप यह भी आफ कर सकते हो यह से नहीं करेगा तो इसी तरह से सारे options आपको अलग-लग मिल जाते है ब कोई ज़रूरत नहीं है आप इसी यूज नहीं करके अच्छा है लॉक्स्क्रीन में अप्लिकेशन अन यह भी आप यहां से देख सकते हो यहां से नोटिफिकेशन है लैंगविज डिफल्ट है तो बस इतने ही इसमें option है अपर चलेंगे अब यहां पर जो है उपर की तरफ मोर option मिल जाता है यहां पर sort by का option मिल जाता है आपको किस तरह से आपका deleted data चाहिए देखना है यहां पर premium update का option मिल जाता है अब यहां पर recycle pin जो है all यहां पर selected है तो आप यहां से इमेज़ेस वीडियोज आडियोज डॉकुमेंट और अधर फाइल यह सारे option जो है अलग-अलग देख सकते हो जहां पर recycle pin all बोल रहा हो सब क्लिक करके सारे individual option आप देख सकते हो ठीक है तो हम लोग बैक करेंगे यहां यह काफी सिंपल इंट्रफेस था इस अप्लिकेशन का अब हम फाइल में जाके कुछ डिलीट करके आते है अब हमारी एक वीडियो डिलीट करेंगे यहां से यह कल की वीडियो है तो दोस्तो डिलीट डिलीट रिकवी करने के लिए सबसे पेरे तो आपको मैं आप मैंने एक लिंक रखे आप उससे टॉक बैक वेल को डिलीट करेंगे और उससे आप काफी अच्छे से मल्टि विंगर जेस्चर यूज कर पाऊंगे लेकर तो यह हमारी कल की वीडियो है अगर आपने नहीं देखी तो आप जाके देख सकते हैं मैं इसको डिलीट करूँगा इसको डिलीट कर लेते हैं मैं इसको डिलीट हो गई अब हम वापिद होई करेंगे और उस अप्लिकेशन में जाएंगे अब हमें वह फाइल यहां पर दिखेंगे यह दिखेंगे इसको डिलीट करेंगे अब इसके बारे हम पूरे डिटेल बताएगा इसको डिलीट कर सकते हो लोकेशन कहां थी इस वीडियो की ठीक है टाइप बताएगा किस टाइप की वीडियो थी है वीडियो एंपी पोर थी साइज 2.8 MP की थी एक मिनिट चालेग सेकंड की वीडियो थी है यह जो है मैंने डिलीट की है यह देट भी बता रहा है 26 ऑगस्त ठीक है आगे देखते हैं यहां से आप रिस्टोर कर सकते हैं इसको डिलीट कर सकते हो अगर आपको आपकी जो फाइल है वह आपको आपी से च पर क्लिक करेंगे यहां पर देखिए रिस्टोर वन आइटम ओपन फाइल है ना यह देखिए रिसाइकल पिन एमटी हो गया है तो हमारी जो फाइल है वापिस उसी जगह पर पहुच गई है तो उमीद करते हो यह आपको दिखाने की ज़रूत नहीं है बार-बार वही हम लोगों ने और सिलेक कर रखा है वहां पर तो जो भी आप डिलीट करोंगे इमेज और यो वीडियो सब आपको दिखाई दे जाएगा तो काफी अच्छा है अप्लिकेशन और काफी एजी बीए काफी जल्दी रिकवर कर देता है तो इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कर है मैं मिलता हूँ किसी और इंटेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन